इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि CSI फाइल जो है वो डाउनलोड करने का एक नया तरीका जो है वो पोर्टल पे इनेबल हो चुका है इनकम टैक्स के पोर्टल पे। बेसिकली आप लोग को पता होगा कि अगर आप टीडीएस का कोई भी रिटर्न फाइल करिएगा तो उसके लिए आपको क्या करना होता है, आपको CSI फाइल एकदम मैंडेटरी है, उसको यूज़ करना ही है। अब बहुत सारा एरर आता है, बहुत सारा आपको क्वेश्चन भी मिलेगा कि यार डाउनलोड कर रहे हैं लेकिन एक्सेप्ट नहीं हो रहा है, ये है ये, तो आपका सारा क्वेश्चन का जो जवाब है यहाँ पे मिल जाएगा आपको। नॉर्मली पहले क्या था कि आप देखिए, पहले तरीका अलग था, एनएसडीएल के वेबसाइट से जाके पेमेंट करते थे, फिर वापस से क्या आ गया, इनकम टैक्स पोर्टल पे वेब फैसिलिटी आ गया। अब लोग क्या किया, लेट सपोज जैसे क्वार्टर थ्री है, क्वार्टर थ्री है तो उसमें क्या है कि एक महीना लोग एनएसडीएल से जमा किया और दूसरा तीसरा महीना जो था वो क्या किया कि इनकम टैक्स पोर्टल से जमा किया। तो ऐसा नहीं है कि आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, एनएसडीएल के वेबसाइट से नहीं, वो चीज़ ऑटोमेटिकली आपका रिफ्लेक्ट करेगा, यहाँ पे आपका इनकम टैक्स के साइट पे वो रिफ्लेक्ट करेगा। आपको यहीं से CSI फाइल डाउनलोड करना है और उसमें पीरियड सही से सेलेक्ट करना है। पीरियड सही से सेलेक्ट कैसे करना है कि आपको ध्यान देना है। लेट सपोज जैसे बहुत लोग क्या करते हैं कि जैसे एक क्वार्टर है, क्वार्टर क्या है, जैसे अक्टूबर नवंबर दिसंबर क्वार्टर थ्री है। अब इस केस में क्या है कि अक्टूबर का जो चालान होगा वो आप कब जमा किए होंगे, नवंबर में किए होंगे, और ठीक है, और दिसंबर का आप जनवरी में किए होंगे। तो आपको पीरियड सही से सेलेक्ट करना है, बस इतना ही आपको ध्यान रखना है। तो अब चलिए हम लोग देखते हैं कि कैसे डाउनलोड करना है। आपको सिंपल सा टैन से अपना इनकम टैक्स वेबसाइट पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको ई पे टैक्सेस में चले जाना है। ई पे टैक्सेस में जाने के बाद देखिए कि यहाँ पे पहले क्या था कि पेमेंट हिस्ट्री में ही जाते थे, वहाँ पे फिल्टर लगाते थे स्पेसिफाइड पीरियड का और वहाँ पे हम लोग डाउनलोड कर लेते थे CSI फाइल। लेकिन अब क्या है, उस CSI फाइल को डाउनलोड करने के लिए एक अलग से टैब ही दे दिया आपको, है ना। आपको एक यहाँ पे अलग टैब दे दिया कि अब ज़्यादा दिमाग नहीं लगाइए, आप सिंपल से कहाँ चले जाइए, ई पेमेंट टैक्स में जाइए और चालान स्टेटस इंक्वायरी CSI फाइल में चले जाइए। अब जैसे ही आप यहाँ पे जाइएगा तो आपको कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको सिंपल सा क्या करना है, पीरियड सेलेक्ट करना है। पीरियड सेलेक्ट करते समय सिर्फ ये ध्यान रखना है कि आप अक्टूबर से नहीं, एक अक्टूबर से नहीं सेलेक्ट करना, आपको कब से सेलेक्ट करना है, चाहे आप एनएसडीएल से क्यों ना पेमेंट किए हो एक महीने का, उससे कोई फर्क नहीं यहाँ पे नहीं पड़ता है, है ना। वो चीज़ आपके यहाँ पे देखिए, अगर आप यहाँ पे देखिएगा ना, थोड़ा सा यहाँ पे देखिए क्या बोलता है कि click here to download challan file for payment made period कब से, एक जुलाई वाला, है ना। एक जुलाई तक अगर आप उधर वाला जो सेशन है उधर के लिए आपको कहाँ जाना पड़ेगा, उधर जाना, मतलब एनएसडीएल वाले पे जाना पड़ेगा। उसके बाद जो भी है वो आपको कहाँ मिल जाएगा, यहाँ पे मिल जाएगा आपको, है ना। जैसे ही आप इस पर क्लिक करिएगा तो आपको क्या करेगा, ये रीडायरेक्ट कर देगा। कहाँ पे रीडायरेक्ट कर देगा, आपको इस, इस वोल्टस पे लेके चले आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना। अगर आप एक महीना उससे भी उससे पेमेंट किए हैं तो कोई इशू नहीं है, आपको यहीं पे आना है और आपको फिल्टर सही सही लगाना है। आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए अक्टूबर का, अक्टूबर नवंबर दिसंबर क्वार्टर थ्री है, तो क्वार्टर थ्री के लिए आपको क्या करना है कि एक नवंबर से सेलेक्ट करना है और जनवरी तक जितना जब भी आप पेमेंट किए होंगे उससे एक दो दिन आगे सेलेक्ट करिए और यहाँ पे तुरंत आप यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करिए, तुरंत आपका CSI फाइल जो है वो डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सिंपल सा बात है, हम लोग यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं और नवंबर और जनवरी, ठीक है। और फिल्टर चालान अगर क्लिक करना है तो ठीक है, अदरवाइज कुछ कोई इशू नहीं है। आप सिंपल सा डाउनलोड चालान पे क्लिक कर दीजिए, आपका जो CSI फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगा, है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। Thank you.